हाय गाइस, होप आप सभी ठीक हैं और अपना ख्याल रख रहे हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप कोविड की जो Vaccination हो रही है Portugal में, उसके लिए आप कैसे Register कर रहे हो। तो अगर आप 18 की एज से ऊपर हैं तो आप अपने आप को वैक्सीन के लिए Register कर सकते हैं ऑनलाइन। अगर आपके पास utente number है तब भी आप Register कर सकते हो, और अगर आपके पास utente number नहीं है तब भी आप अपने आप को ऑनलाइन Register कर सकते हो। Utente number है जिसे sns number भी कहते हैं और medical number भी कहते हैं। अगर अभी तक आपके पास sns number नहीं है तो आप इसको ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो। पहले मैं आपको बताऊंगी कि आप इसको कैसे अप्लाई कर सकते हैं और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि आप कैसे ऑनलाइन वैक्सीन के लिए Register कर सकते हैं।
उससे पहले अगर आपने मेरा channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
सबसे पहले हम इस वेबसाइट पर जाएंगे, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना फुल नेम एंटर करना है, फिर डेट ऑफ बर्थ डालनी है। यहाँ से जेंडर मेल या फीमेल एक चूज़ करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर ऐड करना है। उसके बाद आपको अपनी नेशनैलिटी चूज़ करनी है। यहाँ आपको अपनी कंट्री ऑफ बर्थ चूज़ करनी है। यहाँ पर आपको अपने Portugal का एड्रेस एंटर करना है। सबसे पहले आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, फिर काउंटी और फिर फ्रेक्शिया। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने रोड का नाम एंटर करना है, फिर डोर नंबर एंटर करना है और यहाँ पर आपको कोड, जो आपका पोस्टल कोड है वो एंटर करना है और इस बॉक्स पर टिक करके आपको टर्म्स एंड कंडीशंस को एक्सेप्ट करना है और ये फॉर्म सबमिट कर देना है। जब ये फॉर्म सबमिट हो जाता है तो आपको कुछ ही दिनों में एक जो है Provisional sns number मिल जाएगा। वो Provisional नंबर लेकर आपको ऑनलाइन Vaccination के लिए Register करना है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि वैक्सीन के लिए आपको कैसे Register करना है। वैक्सीन के लिए Register करने के लिए हम सबसे पहले इस वेबसाइट पर जाएंगे। इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। यहाँ पर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है। सबसे पहले आपको डेट, फिर मंथ और फिर ईयर सेलेक्ट करना है और फिर वैलिडेट पर क्लिक करना है।
यहाँ पर आपको जो आपका Provisional SNS number है या आपका नॉर्मल sns number है वो आपको यहाँ एंटर करना है। यहाँ आपको फुल नेम एंटर करना है और फिर वैलिडेट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप कहाँ पर Vaccination करवाना चाहते हैं वो लोकेशन आपको यहाँ से सिलेक्ट करनी है। पहले आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, उसके बाद काउंटी सेलेक्ट करनी है और फिर Vaccination साइट सेलेक्ट करनी है। Vaccination साइट में आपको कपल ऑफ ऑप्शंस मिल जाएंगे, यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और फिर सेम ही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर कंफर्म करना है और फिर इस छोटे से बॉक्स पर टिक करके सर्च अवेलेबल डेट्स पर क्लिक करना है। जो डेट शो हो रही है ये सूटेबल है तो इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, वो Register हो जाती है। आपको SNS की तरफ से एक मैसेज आता है 72 आवर्स के अंदर अंदर। अगर आपको मैसेज नहीं आता तो आप SNS में कॉल कर सकते हैं। नॉर्मली आपको 72 आवर्स के अंदर अंदर मैसेज आ जाता है और आपको उस मैसेज का रिप्लाई करना है। इस रजिस्ट्रेशन का प्रूफ आप जनरेट प्रूफ पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इसे आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से इसको प्रिंट कर सकते हैं।
करते हो आपने जो नंबर रजिस्ट्रेशन के टाइम पर एंटर किया था उसी नंबर पर आपको एक मैसेज आता है SNS की तरफ से। तो इस मैसेज को आपने रिप्लाई करना है। रिप्लाई कैसे करना है, आपको पहले SNS capital letters में लिखना है, फिर डॉट डालना है, उसके बाद फिर आपको अपना sns number लिखना है जिसे utente number कहते हैं। उसके बाद आपको फिर से डॉट डालना है, फिर सी लिखना है SIM। तो आपको S N S dot utente number dot C ऐसे करके आपने इस मैसेज को रिप्लाई करना है। आपको एक और मैसेज आता है जिसमें आपको एड्रेस दिया होता है जहाँ पर आपकी अपॉइंटमेंट है, जहाँ पर आपको वैक्सीन लगनी है। तो इन दो मैसेजेस में आपकी अपॉइंटमेंट कंफर्म हो जाती है। आपको यहाँ पर आपकी वैक्सीन होनी है वहाँ का एड्रेस आ जाता है, टाइम और डेट, ये तीनों चीज़ें आपको मैसेज में आ जाती हैं।
वैक्सीन की आपको दो डोजेस लगेंगी, डिपेंड करता है कि आप कौन सी वैक्सीन ले रहे हो। ज़्यादातर यहाँ पर दो ही डोजेस मिलती हैं। जिस दिन आपको वैक्सीन होनी है कोशिश करिए कि आप अपनी जो आपका अपॉइंटमेंट का टाइम है उससे आप दो घंटे पहले जाएं, क्योंकि वैक्सीन, अ, का जो आपको अपॉइंटमेंट दी जाती है वो सेम टाइम पर आपको वैक्सीन नहीं लगती, आपको क्यू में लगना पड़ता है, बहुत लंबी लाइंस होती हैं। तो आप कोशिश करिए कि अपने अपॉइंटमेंट से दो घंटे पहले जाइए और कुछ खा पी कर जाइए, खाली पेट मत जाइए। वैक्सीन के बाद भी अपना ध्यान रखिए। तो अगर अभी तक आपने वैक्सीन के लिए Register नहीं किया है तो ये वीडियो फॉलो करके आप वैक्सीन के लिए Register कर लीजिए।
इस प्रोसेस के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो को आपकी फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिए। अगर आपने अभी तक भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, अदरवाइज़ आप बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिस कर लेंगे। मेरी और भी बहुत सारी वीडियोस हैं जो आपने मे भी अभी तक नहीं देखी, तो प्लीज़ आप मेरे चैनल पर जाकर वीडियोस पर क्लिक करके वो सारी वीडियोस देख लीजिए।